हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसी के साथ साथ आज के दिन के पहले दो कीमती वीडियोस, दोनों वीडियोस को जरूर स्टडी करना, दोनों वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बहुत सारे डाउट्स आज के कमेंट सेक्शन में मुझे देखने को मिले। मुझे ऐसा लगा कि इसके ऊपर एक मैं वीडियो बना दूं प्रॉपरली, तो शायद से आप लोगों के डाउट, मतलब हर एक को कमेंट को रिप्लाई करना प्रैक्टिकली तो पॉसिबल यहाँ पे है नहीं, बट मैक्सिमम डाउट, मैक्सिमम लोगों के डाउट इस वीडियो में यहाँ पे कवर हो जाएंगे, शायद से उनको आंसर यहाँ पे मिल जाएगा। सो चलिए शुरू कर लेते हैं। सबसे पहला डाउट सर, अमेरिकन बाज़ार की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, फिलहाल मैं पाँच दिन का चार्ट पैटर्न यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ, तो आप लोग देख सकते हैं सर अमेरिकन बाज़ार कल यहाँ पे 900 पॉइंट भागा था। यस, 900 से 1000 पॉइंट भागा था, राइट। एंड अमेरिकन बाज़ार जब यहाँ पे भागा, DOW JONES भागा, तो हमारे मार्केट में तो हम लोग को वैसी तेज़ी देखने को नहीं मिली। हमारा मार्केट तो मतलब बिल्कुल, मतलब जो बाद में जो परफॉर्मेंस रहा वो बिल्कुल अगर आप बोल सकते हो मतलब नीचे ही आ गया। अगर हम लोग सेंसेक्स की बात करें या फिर निफ्टी की बात करें तो ऐसा क्यों? तो दोस्तों मैंने इससे रिलेटेड एक बहुत सारे वीडियोस में आप लोगों को मैंने बताया, जो अमेरिकन बाज़ार रहता है ना, DOW JONES की अगर हम लोग बात करें या फिर एस जी एक्स निफ्टी की बात करें, ये जो इंडेक्स रहते हैं दोस्तों, ये हमें ये अंदाज़ा देता है। क्या अंदाज़ा देते हैं कि हमारे मार्केट की ओपनिंग कैसे रहेगी। मैं अगेन आप लोगों को ये लिखकर बोलना चाहूँगा, हमारे मार्केट की ओपनिंग कैसे रहेगी ये हमें वो अंदाज़ा देते हैं। जैसे कि अमेरिकन बाज़ार आपने बोला कि सर कल के दिन तो इतनी ज़बरदस्त तेज़ी आ गई, आखिरी मोमेंट पे 900 प्लस पॉइंट भाग गया, तो आज तो हमारे मार्केट में दिवाली ही थी, हम लोगों को पता था, पर यहाँ पे देखोगे तो कुछ भी नहीं नजर आ रहा है। तो दोस्तों ऐसा नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पे ओपनिंग देखिए क्या गजब का गैप अप देखने को मिला यहाँ पे। प्रीवियस क्लोजिंग 16677 एंड आज की ओपनिंग 16854.75। सो जो ये अमेरिकन बाजार रहता है ना दोस्तों, ये हमें ये बताता है कि हमारे मार्केट का यूजुअली ओपनिंग क्या हो सकता है। मैं अगेन कह रहा हूँ, ये कोई फिक्स रूल नहीं है हंड्रेड परसेंट कि ऐसा ही चलता है करके। हाँ, बट हम लोग अगर बात करें प्रोबेबिलिटी की, अगर दस में से सात आठ बार आप लोग बोल सकते हो कि एक्यूरेसी, हाँ दो तीन बार कभी-कभी गलत जाता भी है, राइट। सो ये सबसे पहले दिमाग में अगर आपके फिट हो गया होगा कि अमेरिकन बाजार में अगर जो हुआ है वही हमारे मार्केट में भी दिन भर वही देखने को मिलेगा, तो फिर वो गलत है। ऐसा क्यों? बहुत ही कॉमन सेंस वाली बात है दोस्तों। अमेरिकन बाजार जब क्लोज हो जाता है, ठीक है, और जब हमारा बाजार जब ओपन होता है उसके बीच में लगभग पाँच छः घंटे का गैप रहता है, राइट। उसमें बहुत सारी कभी-कभी खबरें आती हैं एंड अगर उसमें कोई खबर नहीं आई तो जैसे हम लोगों ने एक्सपेक्ट किया था, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि अमेरिकन बाजार में कल 900 पॉइंट की तेज़ी देखने को मिली, सो अच्छा गैप अप का एक्सपेक्टेशन था, देख लो अच्छा गैप अप था, उसके बाद तेज़ी भी देखने को मिली। पर उसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें, उसके बाद जब हमारा मार्केट जब सवा नौ बजे से शुरू करेगा ट्रेड करना, तो ज़रूरी नहीं है कि अमेरिकन बाजार में जैसे हुआ था वैसे हमारे मार्केट में चले, क्योंकि हमारे मार्केट में जब यहाँ पे मतलब चीज़ें चलती है तो उससे रिलेटेड कौन से आउटकम निकल कर आ रहे हैं, कौन कौन सी खबरें सामने आ रही है, उसके बदौलत हमारे मार्केट में ट्रेडिंग देखने को मिलती है, राइट। प्लस यूरोपियन मार्केट कैसे ओपन होते हैं, बहुत सारी चीज़ें देखी जाती है। सो ओवरऑल कंक्लूजन पहला मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूँगा कि अमेरिकन बाजार में कल हम लोग को ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिली थी। अमेरिकन बाजार हम लोग को एक इंडिकेशन देता है कि हमारे बाजार की यूजुअली ओपनिंग कैसे रहेगी, राइट। फिर बाद में जो बाजार चलेगा वो ज़रूरी नहीं है कि अमेरिकन बाजार कैसे चलेगा उसी के ऊपर। सो बाद में जो बाजार यूजुअली चलता है वो किस हिसाब से हम लोग को चलते हुए देखने को मिल जाता है, तो यूजुअली मैंने आप लोगों को बताया यहाँ पे। फिर अगर आपको चेक करना है तो DOW JONES का फ्यूचर देख लेना। सो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के ऊपर वेबसाइट के ऊपर आप लोग जाकर देख सकते हो। वहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर, ये देखिए मैं चार्ट पैटर्न ओपन कर लेता हूँ आज के दिन का, तो आपको अंदाजा आ जाएगा। ये देखिए अमेरिकन बाजार का फ्यूचर अच्छा कर रहा था एंड बाद में हम लोगों को गिरावट देखने को मिली और वही सिमिलर पैटर्न हम लोग को कहाँ पे रिपीट होते हुए देखने को मिला, हमारे निफ्टी में देखने को मिला। सो याद रखिए जो ओपनिंग रहती है, देखो मैं सर्कल कर रहा हूँ, ये डिपेंड करता है अमेरिकन बाजार की क्लोजिंग कैसे है उसके हिसाब से। एंड उसके बाद ड्यूरिंग द मार्केट बहुत सारे फैक्टर रहते हैं, बट अमेरिकन बाजार का जो फ्यूचर रहता है वो अगर आप लोग चाहो तो वहाँ पे उसको कंसिडर कर सकते हो। सो ये वाला जो डाउट है शायद से मुझे ऐसा लगता है कि जिन लोगों को ये बेसिक डाउट है क्लियर यहाँ पे हो गया होगा। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अभी अमेरिकन बाजार का फ्यूचर हम लोग को ज़बरदस्त देखने को मिला है गिरते हुए, तो आज के दिन अभी की अगर मैं बात करूँ, मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ, अमेरिकन बाजार में भी ज़बरदस्त हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। देखिए साढ़े छः सौ पॉइंट के आसपास की गिरावट, अमेरिकन बाजार दो परसेंट हम लोग को डाउन देखने को मिल रहा है, भूकंप देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं thirty four zero six one and opening की अगर मैं बात करूँ तो thirty three eight fifty four, तो बहुत ही अच्छा खासा गैप डाउन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अभी आगे कैसा चलता है वो डिपेंड करेगा वेरियस खबरों के हिसाब से। सो, हमारे बाजार की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे ऐसा क्यों देखने को मिला, तो दोस्तों बहुत सारे खबरें चलती रहती है। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो रेट हाइक, रेट हाइक तो खबर हम लोग को कल सरप्राइज आरबीआई ने तो यहाँ पे कर ही दिया। प्लस उसी के साथ साथ दोस्तों ये एक अभी अनुमान लगाया यहाँ पे जा चुका है कि नेक्स्ट एमपीसी की जो बैठक रहेगी वो जून में शेड्यूल्ड है और जून में भी यहाँ पे रेट हाइक हो सकता है, तो back to back rate hike होंगे। ये वाली जो न्यूज़ है वो जून में ही आएगी ऑफिशियली, अभी अनऑफिशियली हम लोग को इससे रिलेटेड चर्चाएं देखने को यहाँ पे मिल रही है, पॉसिबिलिटी की बातचीत देखने को मिल रही है। तो इसीलिए यहाँ पे हमारे बाजार में आज के दिन जैसे हम लोग को इस टाइप की खबरें देखने को मिली तो हम लोगों को निराशा देखने को मिली। बैंक निफ्टी को भी अगर आप चाहो तो थोड़ा बहुत चेक कर सकते हो। सर दोस्तों ये सारी चीज़ों के चलते हमारा बाजार आज इस तरीके का मतलब अचानक हम लोग को क्यों यहाँ पे गिरते हुए देखने को मिला, उसके पीछे का रीज़न यही है कि रेट हाइक से रिलेटेड और एक साइकिल हम लोग को देखने को मिल सकते हैं जून में भी, मतलब इत-, इतना जल्दी। एंड प्लस अमेरिकन बाजार का फ्यूचर भी हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला, तो एक डबल नेगेटिव न्यूज़ देखने को मिली। इसके बाद हमारे मार्केट में अच्छी खासी जो तेज़ी थी वो टिक नहीं पाई। एंड आप लोगों को पता है कि यहाँ पे सेल ऑन राइज वाला फिलहाल का माहौल यहाँ पे, जो कि ट्रेडर लोगों के लिए, इन्वेस्टर के लिए इससे कोई ज़्यादा फर्क यहाँ पे पड़ता नहीं है।
देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एक सवाल जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे पूछा जाता है, बार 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 यहाँ पे पूछा जाता है, सर क्या STOCK MARKET OVERVALUED है? ये सवाल दोस्तों हमेशा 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 जब से मैंने चैनल बनाया है तब से हमेशा ये पूछा जाता है, सर अभी का मार्केट ना OVERVALUED है। ये बहुत सारे लोग पूछते हैं या फिर बहुत सारे लोग बताते भी हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को एक गोल्डन रूल बताना चाहूँगा यहाँ पे, मतलब एक बहुत बड़े बड़े हस्ती ने भी ये कहा है कि STOCK MARKET ये हमेशा OVERVALUED है जब से वो शुरुआत हुआ है तब से। आपको ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा कि आखे, आके आपको कोई ये बोलेगा कि अरे STOCK MARKET UNDERVALUED चल रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। ये मार्केट जितना सस्ता हो जाए ये लोग कहेंगे कि और सस्ता हो जाएगा। ये हमेशा याद रखना दोस्तों। बेस्ट एग्जाम्पल है, अगर आप लोगों को अगर चाहिए उसका एग्जाम्पल, तो जब मार्केट लगभग बारह साढ़े बारह हज़ार का था एंड उसके बाद जब मार्केट क्रैश हुआ था, कहाँ तक चला गया था, मैं निफ्टी ओपन कर लेता हूँ। तो ये देखिए हमारा मार्केट पाँच साल का ग्राफ ठीक रहेगा, ये देखिए बारह हज़ार के आसपास था और हमारा मार्केट कहाँ तक चला गया था, सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड अप्रॉक्सीमेटली। क्या सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के ऊपर किसी ने कहा आपको कि अरे अभी मार्केट परफेक्ट वैल्यूड है, अभी ये मार्केट अंडर वैल्यूड हो चुका है, ये करेक्ट समय है इसको इन्वेस्ट करने के लिए? अगर आप जेन्युइनली चेक करोगे तो इनफैक्ट सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे भी मार्केट आने के बाद बहुत सारे लोग आपको यही बता रहे थे कि अभी मार्केट और ब्रेक होने वाला है, छः हज़ार आ जाएगा करके, राइट। और दोस्तों मैं आपको ये भी बताता हूँ, चलो आ जाता मार्केट छः हज़ार पे आ जाता, फॉर एग्जांपल मैं ट्वेंटी ट्वेंटी क्रैश की बात करूँ, आ जाता, फिर भी लोग ये नहीं कहते कि मार्केट छः हज़ार पे अंडर वैल्यूड है या फिर ये सही टाइम है खरीदने का, नहीं, वो फिर बाद में बताते अरे साढ़े पाँच हज़ार या फिर पाँच हज़ार जाएगा, पाँच हज़ार भी आ जाता तो कहते साढ़े चार से चार हज़ार आता। ये हमेशा का दोस्तों अभी तक का गोल्डन रूल रहा है। गोल्डन रूल क्या है कि market, stock market is always overvalued since its inception. जब से वो शुरू हुआ है वो हमेशा OVERVALUED ही रहा है। आपको कोई ये बोलेगा नहीं कि यही करेक्ट समय है। किसी ने बोला सात हज़ार छः सौ पे कोविड के वक्त अरे अभी खरीद लो, बहुत गिर गया है, बहुत अच्छी बात है, नहीं और गिरेगा और गिरेगा और गिरेगा। तो दोस्तों याद रखो यही सब बहुत सारे बड़े बड़े हस्ती ने कहा है, अरे वॉरेन बफे जी ने कहा है कि किसी को भी STOCK MARKET का टॉप नहीं पता है और किसी को भी STOCK MARKET का बॉटम पता नहीं है। तो वहाँ पे अननेसेसरली एनर्जी वेस्ट मत करना, जहाँ पे मैक्सिमम आपको रिटेल इन्वेस्टर ही देखेंगे। जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर है ना, जिन्होंने बहुत ही कमाल किया है मार्केट में, वो इन झंझट में पड़ते ही नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया, उनका जो मैक्सिमम टाइम रहता है वो स्टॉक सिलेक्शन में चला जाता है। वो ये देखते ही नहीं कि इंडेक्स क्या करेगा दोस्तों, उनको इंडेक्स से क्या लेना देना। मैंने आपको बताया था इंडेक्स का मैक्सिमम अभी तक का रिटर्न कितना है निफ्टी का, वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड परसेंट अभी तक का। मैं अभी आप लोगों को ऐसे ऐसे स्टॉक दिखा दूंगा जिन्होंने पाँच साल में ही अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह सौ चौदह सौ परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं, राइट। सो आपको इंडेक्स से क्या लेना देना है, आपको स्टॉक से लेना देना है। मैंने आप लोगों को बताया मेरे खुद के पोर्टफोलियो में ऐसे स्टॉक्स है जो दो दो तीन तीन हज़ार परसेंट के रिटर्न दे चुके हैं। आपको वो सिलेक्ट करना है, आपको इंडेक्स से क्या करना है कि OVERVALUED है अंडर वैल्यूड है, आपको स्टॉक अंडर वैल्यूड है OVERVALUED है वो एक बार देख लेना, इंडेक्स तो चलता रहेगा। ये मैंने बहुत बार, मैंने इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो कितने सारे वीडियोस बनाए दोस्तों।
ये देखिए, आपको प्रूफ के लिए बताना चाहूँगा, तीन महीने पहले का ही वीडियो है जो मेरा दूसरा चैनल STOCK MARKET CLASSES के ऊपर, कि STOCK MARKET में निफ्टी और सेंसेक्स आपको बर्बाद कर देगा। बर्बाद मतलब पूरा एनर्जी रिटेल इन्वेस्टर का यहीं पे रहता है कि मार्केट पंद्रह जाएगा या फोर्टीन जाएगा या थर्टीन जाएगा, मार्केट किधर भी जाए। आप, आप ऐसा निफ्टी करके कोई शेयर है क्या? मतलब मैं आप लोगों को नॉर्मली कहना चाहूँगा, हाँ वो ईटीएफ जैसी चीज़ें नहीं। आपने इंडेक्स में क्या इन्वेस्ट करके रखा है, आपने इंडिविजुअल स्टॉक में इन्वेस्ट करके रखा है, आप निफ्टी पे बेट क्यों लगा रहे हो कि निफ्टी दस हज़ार जाएगा या फिर बीस जाएगा या पच्चीस जाएगा? आप इंडिविजुअल स्टॉक्स को देखो दोस्तों, ये मैं बहुत बार आप लोगों को बता चुका, रिटेल इन्वेस्टर ये सबसे बड़ी गलती करती है और बड़े इन्वेस्टर इन चीज़ों को देखते ही नहीं। आप चाहो तो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स के इंटरव्यू देख लेना, वो इन चीज़ों को फालतू चीज़ें बोलते हैं कि फालतू की बकवास बातें है ये कि इंडेक्स कहाँ पे जाएगा, आपको क्या करने का इंडेक्स कहाँ पे जाएगा, इंडेक्स का काम है चलता रहता है। इसके पहले चार हज़ार था, फिर बाद में दस हज़ार हो गया, फिर पंद्रह हुआ, फिर कभी तो जाके बीस हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। आपका स्टॉक सिलेक्शन अच्छा होना चाहिए। आप स्टॉक भंगार कोई तो पकड़ कर बैठ जाओगे, इंडेक्स एक लाख का हो जाएगा फिर भी आपको रिटर्न्स नहीं मिलेंगे। और अगर आपका स्टॉक करेक्ट रहा, इंडेक्स यहाँ से अगर हिला भी नहीं, फिर भी आपका स्टॉक आपको पैसे देके चला जाएगा। तो ये बात को समझो दोस्तों, ये बहुत बार मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया है। और इसी के डेमो देने के लिए ये देखिए, अभी निफ्टी कितना आपको मैक्सिमम निफ्टी का रिटर्न कितना है, सत्रह सौ परसेंट के रिटर्न। ये देखिए एक स्टॉक है, पाँच साल के रिटर्न देखो इसके कितने, पंद्रह सौ परसेंट के रिटर्न। यस, ये कंपनी मेरे पोर्टफोलियो में भी है, आप लोगों को भी पता है, राइट। बट नाम यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं फिलहाल। ये देखिए एक और कंपनी पंद्रह सौ फोर्टीन हंड्रेड परसेंट के रिटर्न है, पाँच साल के रिटर्न। जितना इंडेक्स ने दिया उतना इसने पाँच साल में दिया। तो आपका काम ऐसे स्टॉक सिलेक्ट करना है, आप किधर इंडेक्स में एनर्जी वेस्ट कर रहे हो। तो ये मैं बहुत बार आप लोगों को बता चुका हूँ दोस्तों, अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, हाँ इंडेक्स में किस को, कौन देखता है, अगर आप एक ट्रेडर हो तो ट्रेडर के पोजीशंस वो F N O and all that उसमें इंट्राडे वो करते हैं, उनके लिए वो ठीक है। आप इन्वेस्टर हो, आप स्टॉक पिक करने पे आप लोगों ने फोकस रखना चाहिए, बिजनेस कैसा है वहाँ पे फोकस रखना चाहिए, फ्यूचर ओरिएंटेड कंपनीज कौन से हैं, आने वाले समय में कहाँ पे पैसा बनेगा वहाँ पे फोकस रखना चाहिए, ना कि यहाँ पे कि OVERVALUED है या अंडर वैल्यूड। तो एक गोल्डन रूल हमेशा याद रखना दोस्तों, जैसे मैंने कहा कि STOCK MARKET हमेशा OVERVALUED ही रहने वाला है। अगर आपको कभी ये आके कोई ऐसा बोलेगा कि अरे मार्केट अंडर वैल्यूड है, ये करेक्ट टाइम है इन्वेस्ट करने का, तो सात हज़ार छः सौ तक भी बाजार आया था तभी भी किसी ने बोला नहीं, आगे भी कोई बोलेगा नहीं। अगर मार्केट यहाँ पे गिर के फॉर एग्जांपल हज़ार भी हो गया ना, फिर भी कहेंगे अरे पाँच सौ आ जाएगा तो और सस्ता है, मतलब करेक्ट वैल्यू। पाँच सौ भी आ गया तो बोलेंगे अरे दो सौ आना चाहिए। तो ये चीज़ें मैं एक्सपीरियंस कर चुका हूँ। आप चाहो तो आप ट्वेंटी ट्वेंटी थोड़ा सा दो साल पीछे जाना, आपको भी एक्सपीरियंस मिला होगा, राइट। तो यहाँ पे एनर्जी वेस्ट नहीं करने का होता है, इसीलिए रिटर्न स्टार फेल हो जाते हैं। आप जिस दिन ये चीज़ों को छोड़कर प्रॉपरली स्टॉक सिलेक्शन, मैनेजमेंट कौन सा है, आधे लोगों तो बुरा मान, मत मानना, बट पोर्टफोलियो में जो शेयर है उनके मैनेजमेंट का नाम तक नहीं पता होगा, बैलेंस शीट के बारे में तो कभी देखा भी नहीं होगा, वेबसाइट कैसी कौन से कलर के वो भी पता नहीं होगी, बट इंडेक्स देखते रहते हैं। तो इससे तो कोई कुछ चीज़ चलने वाली है नहीं दोस्तों। मार्केट तो चलता रहता है, ऊपर नीचे ये सारी चीज़ें होती रहती है। अब बड़े इन्वेस्टर को एक बार देख लेना, दो दो तीन तीन हज़ार करोड़ के पोर्टफोलियो बना के बैठे हुए हैं।
अभी की मैं बात करूँ, पिछले क्वार्टर में किसी ने तो 80 करोड़ के शेयर्स खरीद लिए, वो बिंदास खरीद लेते क्यों? क्योंकि उनका इंडेक्स के ऊपर फोकस है ही नहीं, उनका अपने कंपनी के ऊपर फोकस है। आपकी कंपनी वहाँ पे एक्सपांशन का प्लान कर रही है, आपका पैसा 10 गुना होने वाला है और आप यहाँ पे देख रहे हो कि इंडेक्स कैसा चलेगा, फिर बाद में वो कंपनी भाग जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। सो इन चीज़ों से अगर आप जल्द से जल्द निकलोगे तब जाके आप बड़ा पैसा कमा पाओगे, वरना पूरा एनर्जी आपका इधर ही चला जाएगा कि मार्केट OVERVALUED है या अंडर वैल्यूड है और निफ्टी कहाँ पे चला जाएगा। अगर आप एक इन्वेस्टर हो, इनके लिए ये सारी चीज़ें मैंने बोली हैं। मैं अगेन कहना चाहूँगा ये चैनल ही इन्वेस्टर का है। सो, आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। कुछ चीज़ें सीखने को मिली होगी तो भी, भी लाइक यहाँ पे कर सकते हो। डीमैट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको 25 वीडियो की लिस्ट भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये मुझे बता देना। तो 25 वीडियो की लिस्ट है बेसिक ऑफ STOCK MARKET से रिलेटेड, एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे। दो अकाउंट है, एक है जीरोधा है, एक है अपस्टॉक। आप जिसके साथ भी जाना चाहते हो जा सकते हो। जीरोधा में अकाउंट ओपनिंग चार्जेस लगते हैं, अपस्टॉक में फिलहाल तो बिल्कुल free of cost account open हो रहा है। सो, आप जिसके साथ जाना चाहते हो अकाउंट ओपन कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।